हाजी तो दोस्तों कैसे हैं आप मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त करगंधी आपके अपने फेबरी चैनल जी डी टेकी से तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं और जानते हैं क्या है आज की हमारी इस वीडियो का टॉपिक So let's start the video दोस्तों जब भी investment की बात आती है तब सबसे पहला ध्यान जो आता है न वो हमारा बैंकों पर ही आता है क्योंकि बैंकों में investment जो है न वो सबसे safe मानी जाती है लेकिन दोस्तों करोना काल के चलते लगातार जो है बैंकिंग फील्ड में interest rate जो हैं वो कम होते जा रहे हैं जो के हमेशां से ही अच्छे returns के लिए जाना जाता है वो है दोस्तों इंदूसिंद बैंक आप देखी रहे हैं कि मैंने इंदूसिंद बैंक की official website को open किया हुआ है तो आज हम इस वीडियो में यही जानेंगे कि इंदूसिंद बैंक जो है जो शुरू से ही अच्छे rate of interest के लिए जाना गया है कि आज की तारिक में अगर हम इंदूसिंद बैंक में investment करें तो हमें कितना जो है rate of interest मिलेगा और दोस्तों हम ये भी आपको बताएंगे कि मान लीजिए अगर आप 10 लाक रुपे तक पी investment करना चाहते हैं तो आपको कितनी जो है maturity value मिल जाएगा तो फ्रेंट्स टॉपिक आपको पता चल चुका है तो चलिए बिना किसी देरी के शुरू करते हमारा वीडियो और जानते हैं क्या है सारा process तो लेट्स स्टार्ट दा वीडियो तो फ्रेंट्स जैसे कि आपको पता ही है सबसे पहले आपको Google में सर्च करना है इंदू सिंद बैंक देखी दोस्ते जैसे आप इंदू सिंद बैंक को सर्च करेंगे ना तो आपके सामने ओफिशिल वेबसेट दिखाई देने लग जाएगी आपको सबसे पहले उसे ओपन कर लिना है तो देखी दोस्तो जैसे ही वेबसेट ओपन होगी तो कुछ इस तरह का इंटरफेश जो है न वो आपको दिखाई देने लग जाएगा अब आपको सबसे पहले क्या करना है टॉपिक के मुताबिक रेट ओफ इंटरस्ट के बारे में जाना है कि 2021 में आपको जो रेट ओफ इंटरस्ट है इन्वेस्टमेंट के उपर वो कितने मिल रहे हैं तो देखिए दोस्तों ऊपर ना ओप्शन मिल रहे हैं परड़क्ट्स मेक पेमेंट्स डिजिटल बैंकिंग अपलाई ओनलाइन रीच आस ओफर्स एंड रेट्स तो जैसे ही आप रेट्स पर हाइलाइट करेंगे तो नीचे एक ड्रोपड़न मेन्यू खुलेगा आपको सबसे पहले उस मेन्यू में क्या करना है फिक्स डिपॉजिट के ओपर क्लिक करना है तो देखिए दोस्तों जैसे ही मैंने फिक्स डिपॉजिट के ओपर क्लिक किया तो क्या हुआ हमारे सामने जो है न वो एक नया व WPF December 30, 2020 जी हाँ दोस्तो 30 December 2020 के बाद अभी तक इंदुसिंद बैंक ने अपने जो rate of interest है उनको revise नहीं किया है तो देखिए दोस्तो टेबल आख के सामने हैं माल लेजिए अगर आप 7 से 14 दिन के लिए या फिर 15 से 30 दिन के लिए fix deposit करवाते हैं तो आपको जो rate of interest मिलेगा वो मिलेगा 3.00% और senior citizens पे 3.50% ठीक है दोस्तो उसी तरह से 31 से 45 दिन के लिए आपको जो rate of interest है वो मिलेगा 3.40 senior citizens के लिए 3.90 अब बात करते हैं most popular FTA जो के है एक साल की तो देखिए दोस्तो 1 year 2, 1 year 2 days ठीक है दोस्तो अगर आप एक साल से लेके एक साल दो दिन तक की fix deposit करवाते हैं तो आपको जो rate of interest है वो मिलेगा 6.50% और senior citizens पे मिलेगा 7.00% बाकी दोस्तो टेबल जो है मैं आपको एक बार ना शुरू से दिखा लेता हूँ आप अपनी तैसीमा के हिसाब से rate of interest को जान सकते हैं हाँ जी तो दोस्तो उमीद करता हूँ कि टेबल आपने देख लिया होगा अब क्या करते हैं जल्दी से FD calculator को open करते हैं और जानते हैं कि अगर आप 10 लाक रुपे invest कर रहे हैं तो आपको कितनी maturity value मिल जाएगी इंदूसिन बैंक में तो हम जल्दी से FD calculator को पहले open करते हैं तो देखिए दोस्तो FD calculator जो है वो आपके सामने है मान भी आप 10 लाक रुपे invest कर रहे हैं ठीक है और आपका जो rate of interest है journal कैटागी पे वो कितना है 6.501 साल के लिए ठीक है दोस्तो तो आपकी total investment है 10 लाक total interest आपको कितना मिल रहा है 66,602 रुपीज और जो maturity value बन रही है वो कितनी है 10,66,602 रुपीज उसी तरह से अगर हम बात करें senior citizens की तो उनको जो rate of interest मिलेगा वो मिलेगा 7% तो देखे दोस्तो 7% के हिसाब से क्या हुआ जो total investment है वो है 10 लाक रुपे rate of interest 7% के हिसाब से total interest आपका बन गया 71,859 रुपीज और जो maturity value है वो कितनी बन चुकी है 10,71,859 रुपीज तो देखा दोस्तो कितनी असानी से आज हमने इंदुसिंद बैंक के rate of interest के बारे में भी जान लिया और ये भी जान लिया कि अगर आप इंदुसिंद बैंक में investment करने की सोच रहे हैं तो आज की तारिक में आपको पितने rate of interest मिलेंगे और 10 लाक के ओपर maturity value मिलेगे सो फ्रेंट वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट के जरिए जिरूर बताईएगा अगर आपको ये वीडियो हमारा पसांद आया हो तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलिएगा हाजी तो दोस्तों वीडियो आपको कैसा लगा प्लीज हमें कमेंट के जरिए जरूर बताईएगा अगर आपको ये वीडियो हमारा पसांद आया हो इन्फरमेटिक लगा हो तो प्लीज यार इस वीडियो को लाइक और शेर करना ना भूलिएगा सो विदा लेते हैं आपसे इसी बादे के साथ के जल्द हाजिर होंगे ऐसी ही इन्फरमेटिक वीडियो के साथ तक तक के लिए बाई बाई